Welcome back everyone. इस एपिसोड में बात करेंगे paisalo digital limited के बारे में। देखिए, paisalo digital limited के बारे में आज जो है थोड़ी सी न्यूज़ है जिसको सबसे पहले हम लोग कवर करते हैं। बिजनेस यहाँ पे अगर हम लोग कंपनी का बात करें तो नॉन डिपॉजिट टेकिंग एनबीएफसी है एंड रजिस्टर्ड ऑफिस दिल्ली और आगरा के अंदर है। प्रोडक्ट्स आप यहाँ पर देख लीजिए, small income generation loan, mobility loan हो गया, इसके अलावा यहाँ पे एंटरप्रेन्योरियल लोन हो गया, ये सारी कंपनी जो है बेसिकली दे, देते हैं। देखो हुआ क्या है, आज के दिन में जो है एक बेसिकली न्यूज आई है यहाँ पे, after HC high court order on unfair lending company clarifies. यहाँ पे बात की गई थी कि यहाँ पे जो कंपनी है 125% का इंटरेस्ट रेट चार्ज कर रही है, जिसके बारे में उन्होंने बताया कि 15.9 करोड़ मई में जो 2000, मई 2019 में आउटस्टैंडिंग लोन थे वो बढ़ के 23 करोड़ हो गए, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। साथ ही में आज यहाँ पे कंपनी ने एक और भी चीज़ को अपडेट किया है, clarification with respect to news item appearing in electronic media. तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि कैसे कैसे जिसने जिनको इन्होंने पेमेंट करी थी उन्होंने किस तरीके से यहाँ पे जो है इनके साथ में कुछ प्रॉब्लम हुआ है। एंड ये आप देख सकते हैं, देखो ये सारी लीगल ट्रबल्स जो है कंपनी पे आती जाती रहती है, as long as the business model is good यहाँ पे ये चीज़ें रिकवर हो जाती हैं। ये बाकी भी हमने काफ़ी सारी कंपनीज के केस में देखा है, because जो जितनी भी रेगुलेटरी बॉडीज है हमारी कंट्री के अंदर, उनका काम है यहाँ पे कि वो चेक करते रहें टाइम टू टाइम कि अनफेयर प्रैक्टिसेस ना हो। एंड इन एंड आउट अगर आप देखेंगे तो इंडिया के पर्सपेक्टिव से ये एक अच्छा पॉइंट है। देखिए मैं कंपनी की बात नहीं कर रहा हूँ, रेगुलेशन स्ट्रांग होना जो है मैं उसकी बात कर रहा हूँ, एंड वो एक इंडिया के पर्सपेक्टिव से अच्छा पॉइंट है। हाँ, paisalo डिजिटल को यहाँ पे सर्टनली थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा इसकी वजह से, एंड वो चीज़ आज हमें देखने को भी मिली। जो स्टॉक के इन्वेस्टर्स हैं, स्पेशली रिटेल इन्वेस्टर्स, उनको भी थोड़ा सा प्रॉब्लम होता ही है इस चीज़ से। यहाँ पे बोनस इशू भी आ रहा है 20 मार्च के बाद जो है यहाँ पे स्टॉक हमें एक्स बोनस ट्रेड करता हुआ नजर भी आएगा। मार्केट कैप 6300 करोड़ का है, स्टॉक का पी 38 पे है, इंडस्ट्री के पी के डबल है, पेग रेशियो 3.5 पे है, जनरली ज्यादा है थोड़ा सा। देखो जितनी भी ये कंपनीज होती है जो लेंडिंग का बिजनेस करती है ना, इनका बिजनेस अल्टीमेटली उसकी वजह से ज्यादा चलता है, बिकॉज जितनी भी बैंक्स हैं वो इन लोगों के जो लोन है वो कम प्रोसेस करती हैं। बिकॉज एक प्राइवेट सेक्टर बैंक की अगर हम लोग बात करें तो वो जो है अपने लोन्स को बहुत ज़्यादा सिक्योर तरीके से यहाँ पे डिसबर्स करना चाहते हैं, जिसकी वजह से उनके एनपीएस कम हो। वाइल ये जो कंपनीज हैं ये भी बनाते, देखो इंटरेस्ट अपना नेट इंटरेस्ट मार्जिन से ही है, बट ये जो कंपनीज हैं यहाँ पे ये अलग तरीके से ऑपरेट करती है, क्योंकि इन लोग को जो है ज़्यादा क्लाइंट्स चाहिए होते हैं। तो मुझे लगता है दो चीज़ें आपको समझ कर चलनी चाहिए, ड्यू डिलिजेंस ये भी करते हैं एंड बैंक्स भी करते हैं, बट बैंक्स जो है थोड़ा सा एक हायर सिबिल जिनके होते हैं एंड हायर जो चेक उनके होते हैं वो पास करेंगे तो उनको ही लोन प्रोसेस होता है। वो दो चीज़ें आपको समझनी है यहाँ पे। 122 करोड़ का रेवेन्यू 2022 दिसंबर में था एंड दिसंबर 2023 के क्वार्टर में 183 करोड़ के रेवेन्यू में देखने को मिला। फाइनेंसिंग मार्जिन 42 परसेंट, यहाँ पे स्प्रेड ज़्यादा है, इस वजह से मार्जिन भी कंपनी ज़्यादा बना पा रही है। 56 करोड़ का नेट प्रॉफिट हमें देखने को मिला। By the end of the day game रह जाता है वॉल्यूम्स का, बिकॉज इंटरेस्ट रेट्स जो है वो उनके हाथ में नहीं होते हैं। रेवेन्यू 2019 तक अगर हम लोग देखेंगे तो एक स्टेडी नंबर पे ग्रो कर रहा था फ्रॉम 2015। यहाँ पे 2020-21 के अंदर स्टैटिक रही सेल्स, बट उसके बाद में अगर हम लोग देखें तो वापस से ग्रोथ आने लगी एंड अभी लास्ट थ्री इयर्स के अंदर ग्रोथ जो है वो कैचअप करती हुई हमें नजर आ रही थी इस पर्टिकुलर कंपनी में। अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की तो वो आपके स्क्रीन पर है। प्रमोटर्स ने यहाँ पे स्टेक बढ़ाया है, डीआईआईएस ने यहाँ पे स्टेक को मेंटेन किया है, एफआईआईएस ने कम किया है। इनफैक्ट एफआईआईएस लास्ट चार क्वार्टर से इसमें सेलिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। 21% of the company is with the public. Public में भी जो वेल्दी इन्वेस्टर्स एंड कंपनीज है वो आपके स्क्रीन पर है। paisalo के चार्ट पे अगर हम लोग डिस्कशन करते हैं तो आप एक चीज़ नोटिस ये करोगे कि स्टॉक के अंदर जिस तरीके से गिरावट आई है वो थोड़ी सी सॉलिड है, बट ब्रेकआउट की भी अगर हम लोग बात करें जिस तरीके के रनअप्स हमें देखने को मिले थे वो भी काफ़ी हैवी थे, मैं आपको ये चीज़ कहूँगा। बिकॉज अगर हम लोग यहाँ पर देखते हैं तो विद इन सिक्सटी थ्री डेज, मतलब दो महीने के पीरियड में ऑलमोस्ट यहाँ पे स्टॉक ने सौ परसेंट से ऊपर का रिटर्न जनरेट कर दिया था। तो अल्टीमेटली जो स्टॉक जितनी जल्दी भागता है उसके अंदर करेक्शन भी उसी तरीके की आती है जब मार्केट इस हिसाब से होती है जैसे अभी है। तो वो एक चीज़ है। यहाँ से जो सपोर्ट रीजन है वो एक सौ ग्यारह रुपये से लेके एक सौ पाँच रुपये के जोन में, एक सौ पाँच का लेवल बीट होता है तो 91.55 पे है। देखिए ये सेलिंग प्रेशर जो आज बिल्ड हो रहा है ये जल्द रिकवर होता हुआ भी नजर आ सकता है, बिकॉज यहाँ पे जो शॉर्ट सेलिंग होती है वो अपने पोजीशंस को कवर करते हैं। तो मुझे लगता है वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है यहाँ पे समझना। बट हाँ, अच्छा एक और चीज़ हम डिस्कस करना भूल गए, इस स्टॉक को एएसएम के अंदर भी डाला गया है, तो वो भी एक मेजर ही है जिसके थ्रू बताया जा रहा है अल्टीमेटली कि जो इन्वेस्टर्स हैं दे शुड बी बिवेयर कि यहाँ पे स्टॉक जो है थोड़ा सा वॉलेटाइल ज़्यादा है, तभी एएसएम का मेजर के अंदर डाला जाता है इसको। तो वो एक चीज़ आपको देखनी है। मैं पर्सनली इसके अंदर ना पोजीशंस होल्ड करता हूँ, ना मेरा कोई प्लान है यहाँ पर लेने का। एंड अब क्या होता है अगर आप इसके इन्वेस्टर हैं तो मुझे लगता है आपको बहुत ध्यान रखना चाहिए कि कंपनी किस तरीके से रिस्पॉन्स कर रही है, जो इन पे एलिगेशंस लगाए गए हैं उनका, एंड क्या हो रहा है उसके बारे में, तो you should look for it. But with that said, I really hope you guys enjoyed this episode. पसंद आया प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, and I will see you guys in the next one.